चलिए क्लास शुरू करें। लास्ट क्लास में क्या पढ़ा दिया था? पैराबोला कंप्लीट पढ़ा दिया था, है ना? आज अपन लोग स्टार्ट करेंगे एलिप्स की हाइपरबोला। एलिप्स देना, बुक देना, पढ़ो। देखो, और एक बार में ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। इधर दो मिनट ध्यान से देख लीजिए, प्रेम से, ऐसे भी मत देखिए, इधर बोर्ड पे ध्यान लगाइए थोड़ा सा। टॉपिक है एलिप्स। हमारे पास दो तरह के होते हैं। एक एलिप्स होता है जो एक्स एक्सिस पे बना होता है और एक एलिप्स होता है जो वाई एक्सिस पे बना होता है। मतलब एक एलिप्स का एक्सिस एक्स एक्सिस होगा और एक एलिप्स का एक्सिस वाई एक्सिस होगा। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? ये हो गया तुम्हारा X axis, Y axis, X axis, Y axis, ठीक है ना? इस एलिप्स की इक्वेशन होगी x square upon a square plus y square upon equal to zero. कब? जब इसके सेंटर जीरो कॉमा जीरो होंगे। जब सेंटर क्या होंगे? Zero comma zero. Clear हो गया? इस इक्वेशन, इस एलिप्स की इक्वेशन होगी x square upon b square plus y square upon, कब? जब इसके भी सेंटर क्या होंगे? Zero zero. आई बात समझ में? जीरो जीरो ही होगा। क्या बच्चे? कहां शायद? हाँ सॉरी, वन होगा। ठीक। फोकस, दो फोकस होते हैं। एक फोकस का कोऑर्डिनेट होता है ए कॉमा जीरो, दूसरे का होता है माइनस ए कॉमा जीरो। इसको बोलते हैं मेजर एक्सिस, मेजर एक्सिस। इसको बोलते हैं माइनर एक्सिस, माइनर एक्सिस। अगर हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालना चाहेंगे तो ये पॉइंट कहां लाई कर रहा है? एक्स एक्सिस पे। और एक्स एक्सिस पे हमेशा ही कौन जीरो होता है? तो इसका मतलब अगर इसमें हम वाई जीरो कर दें तो ये पॉइंट आ जाएगा, और वाई जीरो करते ही ये सब पूरा पूरा क्या हो गया? तो x square upon a square equal to क्या बन गया? तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया? और एक्स इक्वल टू कितना आ गया ना? प्लस माइनस ए।
आया ना? तो हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट देंगे ए कॉमा जीरो और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट देंगे माइनस ए कॉमा जीरो। ऐसे ही ये पॉइंट कहां लाई कर रहा है? वाई एक्सिस पे। और वाई एक्सिस पे कौन जीरो होता है? एक्स। तो एक्स जीरो कर दें। एक्स जीरो करते ही क्या बन गया? जीरो कॉमा क्या zero comma b, y square upon b square equal to one. तो वाई स्क्वायर इक्वल टू क्या बन गया? बी स्क्वायर। तो वाई इक्वल टू, तो इसका मतलब इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट आ गए जीरो कॉमा प्लस बी और नीचे वाले के आ गए जीरो कॉमा। भाई इलिप्स जितने में बना है उतने से ही तो मतलब होगा, बाकियों से तो मतलब होगा नहीं। तो अगर तुमसे कोई पूछ ले लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, तो मेजर एक्सिस की लेंथ क्या दे दोगे? ये डिस्टेंस कितनी है और ये वाली मेजर एक्सिस की इतनी ही की तो जरूरत है कि इलिप्स तैयार टू ए। और अगर कोई गलती से पूछ ले लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस, क्या आंसर होना चाहिए? ऊपर का भी नीचे का भी बोले तो टू बी। कोई समस्या यहां तक? इतना समझ में आ गया? उधर बताओ। 11.3 एनसीईआरटी बोलिए, पहला क्वेश्चन क्या लिखा है? X square upon thirty six y square upon sixteen equal to one. तो यहां पे ए की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्स, बी की वैल्यू कितनी आ गई? ए बड़ा है किससे? बी से, मतलब कौन सा एक्सिस है? एक्स एक्सिस इलिप्स है। ठीक, आगे पढ़िए, क्या क्या निकालना है। पहला क्या है? फोकस। फोकस का कोऑर्डिनेट क्या होता है? प्लस माइनस ए कॉमा, तो सबसे पहले तो ई निकाल लें, क्या होगा? Under root one minus b square upon, बोले तो कितना आ जाएगा? Under root one minus sixteen upon thirty six, बोले तो अंडर रूट ट्वेंटी बाई, बोले तो two root five by six, काट डालो कितना आ गया? रूट फाइव बाई थ्री। कोई समस्या यहां तक? इतना सबको समझ में आ गया? कैलकुलेशन ही तो कर रहे हैं। छत्तीस से कम छत्तीस में सोलह गई, बीस बचा, बीस का अंडर रूट ले लिए, फोर रूट टू। इक्वेशन क्या, आ, फोकस कितना आ जाएगा? ए कितना है? सिक्स, तो plus minus six into root five by three comma zero, कितना आ गया focus? Plus minus two root five comma zero. आगे क्या पूछा है?
मेजर एक्सिस, वर्टिसेस पूछा है, वर्टिसेस क्या होंगे? देखो भाई, एक बार y को जीरो करेंगे तो y को जीरो करते ही सिक्स थर्टी सिक्स इधर चला जाएगा, तो plus minus six comma and vertical में वर्टिसेस क्या होंगे? वर्टिकल लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप इसी को आंसर दे सकते हैं जब एक्स एक्सिस पैराबोला है, हाइपरबोला है, इलिप्स है। लेकिन वर्टिकल के भी अगर वर्टेक्स लिखने हैं तो आंसर क्या होगा? एक्स जीरो हो जाएगा तो y इक्वल टू आ जाएगा zero comma plus minus four. आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? कोई दिक्कत यहां तक? अगला क्या पूछा है? मेजर एक्सिस। तो मेजर एक्सिस का फॉर्मूला क्या होता है? टू ए, ए कितना है? सिक्स टू द ट्वेल्व। फिर मेजर लिख दो, माइनर का बोलो टू बी बोले तो एट। नेक्स्ट इसेंट्रिसिटी ई कितना आया? Root five by three. Next क्या फॉर्मूला है एल आर का? Two B square by A बोले तो बी स्क्वायर बोले तो कितना? सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा thirty two by six, thirty two by six बोले तो सिक्सटीन बाई थ्री। नेक्स्ट कोई और समस्या नोट कीजिए, अगला ट्राई कीजिए, देखिए होता है कि नहीं होता आपसे। क्या हो गया आदित्य, क्या नाम है आपका? ऋषभ। अनमोल गायब है आज, नंबर एक। और कौन गायब है? सनी पीयूष गायब है, तीन। ग्रेसी गायब है, चार। और कौन गायब है आज? एक, हाँ, समर्थ, सम्राट, छः। सूरज, सात। बताओ सात बच्चे गायब हैं आज। और भी कोई गायब है?
पंकज पढ़ाई कीजिए बेटा, आप लोग बहुत लापरवाही कर रहे हैं अब। उन लोग आते हैं तो आप में से कोई गायब हो जाते हो। देखा जाए तो कांस्टेंट ही बनी रहती है स्ट्रेंथ तो मेरी। गायब होने से ना नुकसान हो जाएगा मैथ्स में, भारी नुकसान। चलिए अगला ट्राई करके देखिए आपसे होता है कि नहीं। सेकंड क्वेश्चन सब कुछ ऐसा ही है, बस देखें क्वेश्चन एक्स एक्सिस है कि वाई एक्सिस है, देख के बताओ क्या लगता है, कौन बड़ा है?
Y
Y axis है। सॉल्व करो फिर। इसेंट्रिसिटी में क्या चेंज होगा?
A square
इसेंट्रिसिटी में b square upon a square की जगह a square upon b. Under root के अंदर गलती से भी नेगेटिव नहीं आना चाहिए, ये दिमाग में रखना बस। अंडर रूट के अंदर कभी नेगेटिव नहीं आना चाहिए।
sir उस बेसिस पे तो B square upon A square.
हाँ तो हमने इक्वेशन बदल दी है ना, तो इक्वेशन बदल दी तो सब कुछ वही रहेगा।
No sir, वो इक्वेशन एक्सेंट्रिसिटी की वही रहेगी, नहीं तो आंसर रॉन्ग होगा।
हाँ तो वही रख, देखिए देखिए एक बात याद रखिए, जब हमारी equation x square upon b square plus y square upon a square ले ले रहे हैं तब सब कुछ वही रहेगा,
Yes sir.
ठीक है ना। अगर हम इसको पलट रहे हैं तब सब कुछ बदल जाएगा। बात समझ में आई भाई? जब हम एक्स एक्सिस की इक्वेशन लिए थे तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर इधर इधर था, जब इन दोनों को बदल दिए हैं तो बस वैल्यूज यहाँ से मिल जाएँगी अपने को ए और बी, और पूरा सब कुछ वही रहेगा जो फॉर्मूला हमने अप्लाई किया था इसके पहले वाले में। क्लियर है? वो ऑटोमेटिक सेट हो गया ना पूरा पूरा। चलिए करिए, देखिए होता है कि नहीं आपसे। क्या हो गया छोटू, मिटा दें इसको, सेकंड वाला बता दें, पढ़ो क्या लिखा है, देखता हूं। हाँ भाई क्या लिखा है second question?
X square upon four plus y square upon twenty five equal to
4 25 equals to 1। देखो यहाँ पे a equal to कितना है 2 और b equal to 5, ठीक है। अगर हम इसको ले लिए तो समस्या हो जाएगी, मतलब ये a is less than b वाली कंडीशन बन गई है ना। तो इसलिए आप ऐसा कुछ मत लिखिएगा, आप इसको कंपेयर करेंगे इस इक्वेशन से, तो यहाँ b की वैल्यू कितनी आ गई 2 और a की वैल्यू कितनी आ गई 5।
अब सब कुछ वैसे का वैसे सॉल्व कर दीजिए। इसेंट्रिसिटी ई बराबर क्या होता है? Under root one minus B square upon कितना हो जाएगा? Under root one minus four upon twenty five, बोले तो under root twenty one by twenty five, बोले तो root twenty one by five. कोई दिक्कत? फोकस का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? Zero comma plus minus a, कितना आ जाएगा बोलो? F equal to zero comma plus minus a कितना है?
Root twenty one.
Root twenty one, five five cancel हो जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक?
फिर B square upon A square ही रहेगा।
सब कुछ वही रहेगा। हाँ, अगर आपने इसको बदल दिया है तो इससे कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है ना। आगे क्या था? लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, तो मेजर एक्सिस का फॉर्मूला क्या था? टू ए, बस वही। ए कितना है यहां पे अब? तो हो गया टेन। माइनर एक्सिस कितना हो गया? टू बी, बोले तो फोर। नेक्स्ट और बोलिए, इसेंट्रिसिटी निकल गया, और L R vertices, L R, L R कितना हो जाएगा? टू बी स्क्वायर अपॉन, तो two B square upon A, two into B square कितना है? फोर अपॉन फाइव, बोले तो नाइन बाई फाइव,
तो मतलब जो वैल्यू बड़ी रहेगी वो ए हो जाएगी।
करेक्ट। हाँ फिर से बोलो, नाइन कैसे आया? फोर टू ज़ा एट होगा, ठीक है ना। चलिए नोट कीजिए, नोट कीजिए। क्या हो गया मंथन, कोई डाउट है?
सर ये वाला बता दीजिए।
क्वेश्चन नंबर
सर आईडी
पढ़ो,
four x square plus nine y square equal to
एक सेकंड शांत रहिए। Four x square plus nine y square equal to, देखो डरने की बात नहीं है, इसको बनाओ जिस फॉर्म में आपको चाहिए उस फॉर्म में क्या करें, इसको बना दो।
one.
और बनाने का तरीका क्या होगा, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से डिवाइड कर दो।
मल्टीप्लिकेशन से डिवाइड कर nine four thirty six nine
कितना आ गया? एक्स स्क्वायर बाई नाइन, या फिर एक काम ये भी कर लो, फिर इधर वापस ले आना पड़ेगा। क्या था? फोर,
four x square plus nine y
रुक जा रुक जा आराम से, four x square plus nine, हाँ इक्वल टू, इसको अपॉन में ले आओ, तो x square upon one upon four plus
y square y square by
y square upon one upon equals to one बना रहेगा। तो x square upon one by two का whole square plus y square upon one by three का Equals to.
Whole square.
ए और बी मिल गया, सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन।
सर एक और बता दीजिए।
पढ़ो।
Eccentricity is equal to two by three और length of latus rectum five.
हाँ, Two B square upon A square दिया है, ई दिया है, दो इक्वेशन दिया है, दो अननोन है, ए बी निकाल लो, सॉल्व करो। दो इक्वेशन है, दो अननोन है, निकाल के सॉल्व कर लो, वहाँ से ए बी निकाल लो, लाके बी रख देना, बी स्क्वायर की वैल्यू।
Yes.
तुम बताओ
Thirty six x square plus four y square
thirty six, हाँ, four y square One forty four, one forty four divide कर दो, thirty six x square by one forty four एक plus four y square by one forty four equal to one चाहिए, यहाँ पे वन आ गया, वन चाहिए, वन आ गया, और डिवाइड कर लो तो थर्टी सिक्स नाइन जा नहीं होता, कितने टाइम जाएगा, सिक्स टाइम जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बाई छः प्लस वाई स्क्वायर बाई नहीं जाएगा, चार बार जाएगा, और ये छह बार जाएगा, छत्तीस बार जाएगा, ये इक्वल टू वन।
plus four y square equal to one forty four. छह बार नहीं जाएगा सर।
सॉल्व हो जाएगा अब ये। मतलब कहने का मतलब क्या है कि x square upon something plus y square upon something equal to one होना चाहिए, तभी वो एलिप्स बनेगा। ये बनाना पड़ेगा फॉर्म, उसके बाद ए और बी से कंपेयर करके जो मर्जी वो आप निकाल लो। क्लियर हो गया? नोट कर लीजिए, और नहीं समझ में आएगा वीडियो देख लीजिएगा फिर से। ठीक, चलिए सेवा समाप्त, नोट करके जाइएगा।
Zero comma plus minus.